Now students लेते हैं example number two. The following data, <clears throat> ये कुछ डेटा दे रखे हैं 2, 5, 15, 25 and so on to, इस तरीके से कह रहा है कि is a grouped in the class interval 0 to 5, 5 to 10, 10 to 15 etcetera. Find the frequency of the class interval 20 to 25। ठीक, इसकी ग्रुपिंग कर ली गई। अब हमको कौन से इंटरवल की फ्रीक्वेंसी चाहिए, 20 से 25 वाले इंटरवल की फ्रीक्वेंसी चाहिए। अब बच्चों देखो ये वाला जो इंटरवल है आपका, ठीक, 20 टू 25 वाला जो इंटरवल है, ये मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस इंटरवल में कौन कौन से डेटा आएंगे। तो जवाब है जो डेटा 20 के इक्वल हो, आई रिपीट, इसको आप बोलते हो लोअर लिमिट, ठीक है। तो जो डेटा आपका लोअर लिमिट के इक्वल हो उसको आपको ले लेना है, यानी कि 20 को आपको ले लेना है। उसके बाद 20 से जो बड़े नंबर आएंगे 21, 22, 23, 24 तक आपको लेना है। 25 आप नहीं ले सकते हो, नो, 25 वाला जो डेटा है वो नेक्स्ट इंटरवल में आएगा। आई रिपीट, नेक्स्ट इंटरवल क्या होना चाहिए, 25 से 30, ओके। तो अगर आपको 25 लेना है तो आप ये वाले इंटरवल में नहीं लोगे, नेक्स्ट इंटरवल में लोगे, ठीक है ना। तो याद रखिएगा इसमें कौन कौन से आ जाएंगे, 20 आ जाएगा, ठीक है। मैं कलर चेंज करके लिख देता हूं कि 20 से 25 वाले इंटरवल में आपके कौन कौन से डेटा आ जाएंगे। सो बच्चों ये वाले इंटरवल में आ जाएगा आपका 20, लोअर लिमिट वाला जो नंबर है वो आएगा, 21 आ सकता है, 22 आ सकता है, 23 आ सकता है, 24 आ सकता है, 25 यहाँ नहीं आएगा, ये लीजिए 25 नेक्स्ट इंटरवल में आएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अपर लिमिट वाला नहीं लेते हैं हम, ये अपर लिमिट है, ठीक, ये लोअर लिमिट है, ठीक। तो अब आ जाइए यहाँ पे डेटा में, इस डेटा में जाके देखिए कि 20 से लेके 24 तक नंबर है, उसको सर्कल कर लो। तो ये 2 है, 5 है, 15 है, 25 है, 25 नहीं लोगे मैंने आपको बताया था, 20 ले सकते हो, यस सर, ठीक है। आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, 21 ले सकते हो, यस सर, ठीक, 17 नहीं, 30 नहीं, ये तो बाहर हो जाएगा, है ना। 23 ले सकते हो, यस सर, 40 ले सकते हो, नो, 51 नहीं, नहीं, 15 नहीं, 2 नहीं, 9 नहीं, 57, 19, 25 भी नहीं ले सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आपको कितने नंबर मिल रहे हैं यहाँ पर, आपको मिल रहे हैं 1, 2, 3, यानी कि इस क्लास इंटरवल में 20 से लेके 25 के बीच में कितने डेटा हैं, 3 डेटा है, इसलिए 20 से 25 की जो फ्रीक्वेंसी होगी वो कितनी होगी, 3 होगी। Okay students, so option C is the correct option. Okay, note कर लीजिए।